हेलो दोस्तों, Ramratan Study यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज है 23 मार्च। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 23 मार्च 2023 की current affairs की क्लासेस। तो जो भी फ्रेंड्स इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर Daily Current Affairs की वीडियो अपलोड किए जाते हैं और इसके साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड वीडियोस अपलोड किए जाते हैं। तो दोस्तों बिना किसी देरी के आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए आज की क्लास को अपन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व कविता दिवस जो है वो मनाया जाता है 21 मार्च को। कब मनाया जाता है दोस्तों? 21 मार्च को मनाया जाता है विश्व कविता दिवस। तो इसके बारे में थोड़ा सा कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर विश्व कविता दिवस 21 मार्च को प्रत्येक वर्ष कविता के माध्यम से भाषा की अभिव्यक्ति का सम्मान करने के लिए विश्व भर में मनाया जाता है और यह दिन लोगों को कविता पढ़ने, लिखने और पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करता है और इसे संगीत, नृत्य और कला जैसे अभिव्यक्ति के अन्य रूपों के साथ जोड़ता है। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, हाल ही में I T U W S I S 2023 पुरस्कार किस भारतीय पहल को प्रदान किया गया है? तो वो किया गया है ऑडिट ऑनलाइन एप्लीकेशन को। ऑडिट ऑनलाइन एप्लीकेशन को I T U W S I S two thousand twenty three पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं इसके। तो डब्ल्यू एस आई एस इसका फुल फॉर्म होता है world summit on the information society. इस पुरस्कार को जिनेवा में प्रदान किया गया और यह पुरस्कार पंचायती राज्य मंत्रालय के ऑडिट ऑनलाइन ऐप को दिया गया है। ऑडिट ऑनलाइन ऐप 2023 में लॉन्च किया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए, आगे दिया गया है, हाल ही में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो अभी हाल ही में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट आई है 2023 में। तो देखिए यहाँ पर उसमें सबसे प्रथम स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो वो दोस्तों प्राप्त हुआ है फिनलैंड को। फिनलैंड जो है वो फर्स्ट स्थान पर आया है, प्रथम स्थान पर आया है। ठीक है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं इसके।
तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार लगातार छठवीं बार फिनलैंड प्रथम स्थान पर है। लगातार छठवीं बार है दोस्तों, लगातार छठवीं बार फिनलैंड जो है वो प्रथम स्थान पर है। और भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत इस बार 126वें स्थान पर रहा। अफगानिस्तान जो कि सबसे लास्ट स्थान पर है वो है एक सौ सैंतीसवां, एक सौ सैंतीसवें स्थान पर, यानी कि अंतिम स्थान प्राप्त हुआ किसको? अफगानिस्तान को। तो याद रखिएगा दोस्तों, सबसे पहला स्थान मिला है फिनलैंड को और भारत को मिला है एक सौ छब्बीसवां और अफगानिस्तान लास्ट आया उसको मिला है एक सौ सैंतीसवां स्थान। यहाँ पर देखिए आगे, world happiness report UN sustainable development solution network जारी करते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है ये दोस्तों UN sustainable development solution network जारी करते हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे दिया गया है, हाल ही में विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने भारत महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? तो विदेश मंत्री, विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने भारत महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया? तो वो किया दोस्तों कुवैत में। कहाँ पर किया? तो किया है कुवैत में। यहाँ पर देख लेते हैं इसके मुख्य बिंदु। तो यहाँ पर लिखा है कोविड नाइन्टीन के बाद भारत महोत्सव का पहली बार आयोजन कुवैत में हुआ है। तो दोस्तों भारत महोत्सव का जो आयोजन है वो कोविड नाइन्टीन के बाद पहली बार हो रहा है, तो इसलिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। जिसका आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो वो हुआ है कुवैत में। आगे देखिए, आगे पांचवा क्वेश्चन है हमारा, विश्व गौरैया दिवस 2023 कब मनाया गया? तो विश्व गौरैया दिवस मनाया गया 20 मार्च को। कब मनाया गया दोस्तों? 20 मार्च को जो है वो विश्व गौरैया दिवस मनाया गया। यहाँ पर देख लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो यहाँ पर देखिए, विश्व गौरैया दिवस पहली बार कब मनाया गया था? तो, तो वो मनाया गया था 2010 में। 2010 में विश्व गौरैया दिवस पहली बार मनाया गया था। और इस बार की थीम क्या थी? तो इस बार की थीम थी I love sparrow. I love sparrow इस बार का विषय था। विश्व गौरैया दिवस का जो विषय था वो था I love sparrow. आगे देखिए, आगे क्वेश्चन दिया गया है, मिसेज इंडिया 2023 किसे चुना गया? मिसेज इंडिया 2023 किसे चुना गया? तो दोस्तों वो चुना गया ज्योति अरोड़ा को। ज्योति अरोड़ा को मिसेज इंडिया 2023 चुना गया है।
तो यहाँ पर देख लिए, देख लीजिए, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है मिसेज इंडिया पेजेंट भारतीय विवाहित महिला की सुंदरता, प्रतिभा, ग्लैमर और संस्कृति को प्रदर्शित करने का एक मंच है और यह इवेंट दिल्ली के एरोस होटल में आयोजित हुआ। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे देखिए, आगे है हाल ही में किस ग्रह पर वैज्ञानिकों के द्वारा सक्रिय ज्वालामुखी की खोज की गई? किस ग्रह पर वैज्ञानिकों के द्वारा सक्रिय ज्वालामुखी की खोज की गई? तो वो की गई शुक्र ग्रह पर। कहाँ पर की गई दोस्तों? शुक्र ग्रह पर की गई। तो यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं थोड़ा। यहाँ पर देखिए, पृथ्वी के अलावा किसी ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी इससे पहले नहीं मिले थे। हालांकि बृहस्पति के चंद्रमा पर सक्रिय ज्वालामुखी है, बृहस्पति के चंद्रमा पर सक्रिय ज्वालामुखी है, लेकिन किसी ग्रह पर सक्रिय ज्वालामुखी नहीं मिले थे। लेकिन अब कहाँ पर मिल गए दोस्तों? तो वो मिल गए शुक्र ग्रह पर। तो शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा बहन भी कहा जाता है और शुक्र पर एक वर्ष 225 दिन का होता है। शुक्र ग्रह पर एक वर्ष कितने दिन का होता है दोस्तों? तो वो होता है 225 दिन का। आगे देखिए, आगे दिया गया है क्वेश्चन, तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों सरदार बर्दी मुहम्मदोव। सरदार बर्दी मुहम्मदोव जो हैं वो तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति बने हैं। तो यहाँ पर देखिए, तुर्कमेनिस्तान एशिया महाद्वीप में स्थित है। तुर्कमेनिस्तान कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी है अश्गाबात। अश्गाबात इसकी राजधानी है और मुद्रा है तुर्कमेनिस्तान मनत। तुर्कमेनिस्तान मनत इसकी मुद्रा है। आगे देखिए, आगे दिया गया है किस देश के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष में उपग्रह को नष्ट करने के लिए रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर यानी कि आर के ए नामक लेज़र हथियार विकसित किया है? तो वो दोस्तों किया है चीन ने। चीन ने दोस्तों अंतरिक्ष में उपग्रह को नष्ट करने के लिए रिलेटिविस्टिक क्लाइस्ट्रॉन एम्पलीफायर नामक लेजर हथियार विकसित किया है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा आप। इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स देख लीजिए इसके। तो चीन की जो राजधानी है वो क्या है? बीजिंग। मुद्रा है रेनमिनबी या फिर युआन भी है। और राष्ट्रपति हैं यहाँ के शी जिनपिंग। चीन और भारत के बीच इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन का नाम क्या है? तो वो है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा जो है वो चीन और भारत के बीच इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन का नाम है।
आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन है, किस क्रिकेटर को मालदीव सरकार द्वारा प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किस क्रिकेटर को किया गया दोस्तों? तो वो किया गया है सुरेश रैना को। सुरेश रैना को मालदीव सरकार द्वारा प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों ये तो रहे 23 मार्च 2023 की Current Affairs के क्वेश्चंस, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा, बहुत अच्छे से याद रखिएगा और रोज़ Daily Current Affairs देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी ये वीडियो देख सकें और अच्छे से पढ़ाई कर सकें। तो चलिए दोस्तों, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।